नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। गलवान घाटी में हिंसक झड़प के बाद भारत और चीन के बीच शुरू हुआ तनाव अब थोड़ा कम होता दिख रहा है। सोमवार को भारत के सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और चीन के विदेश मंत्री वांग यी के बीच हुई बातचीत के बाद दोनों देशों ने तनाव कम करने के लिए अपनी अपनी सेनाओं को थोड़ा पीछे हटाने शुरू कर दिए हैं। आपको बता दें कि चीन की सेना ने सोमवार को ही एलएसी के पास से अपने अस्थायी निर्माण हटाने शुरू कर दिए थे। भारतीय सूत्रों ने कहा कि सेनाएं वापस लेने का काम हॉट स्प्रिंग और गोगरा इलाकों में शुरू हो चुका है और अगले कुछ दिनों के भीतर पूरा कर लिया जाएगा। कई स्तर की बातचीत के बाद दोनों देशों के बीच सहमति बनी है कि दोनों सेनाएं अपनी वास्तविक पोजीशन से एक से डेढ़ किलोमीटर पीछे हटेगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में फिर से मानसून सक्रिय हो गया है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में जानकारी दी है कि 8 जुलाई तक मानसून सक्रिय रहने का अनुमान है। राज्य के कई जिलों में आज बारिश होने के असर है। वहीं वज्रपात को लेकर चेतावनी भी जारी किया गया है। आज राज्य के उत्तर जिलों में बारिश हो सकते हैं। टेंथ रिजल्ट आज एक बजे जारी किए जाएंगे। झारखंड एकेडमी परिषद कक्षा दस बोर्ड परीक्षा परिणाम बुधवार आठ जुलाई को घोषित करने के लिए पूरी तैयारी में है। झारखंड बोर्ड के अध्यक्ष अरविंद प्रसाद सिंह ने कहा, कक्षा दस के परिणाम बुधवार को दोपहर एक बजे घोषित किए जाएंगे। छात्र परिषद की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर परिणाम देख सकते हैं। आपको बता दें कि इस वर्ष जैक द्वारा आयोजित मैट्रिक परीक्षा में तीन लाख सतासी हज़ार से अधिक छात्रों ने भाग लिया था। ये परीक्षाएं फरवरी में आयोजित की गई थी। झारखंड में आज 155 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम से अंठावन, रांची से 20, धनबाद से 25, रामगढ़ से 28, हजारीबाग 6, कोडरमा 7, लोहरदगा 3, पलामू 2, देवघर 3, गढ़वा 1, लातेहार 1, सिमडेगा से 1 हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 3018 है, जबकि 2104 लोग स्वस्थ हुए और 22 की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सात लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ इक्यासी है, जबकि चार लाख संतावन हज़ार अंठावन लोग स्वस्थ हुए और बीस हज़ार छः सौ तिरपन की मृत्यु हो गई। झारखंड में दो मौत, धनबाद निवासी। झारखंड में दो संक्रमितों की मौत हो गई है, दोनों धनबाद जिला से हैं। एक की मौत रिम्स में हुई है, जबकि दूसरी की मौत धनबाद अस्पताल में हुई। अब तक झारखंड में कुल 22 लोगों की मौत हो चुकी है। पारा शिक्षकों का मानदेय मिला। राज्य के साठ हजार पारा शिक्षकों के अप्रैल का मानदेय जारी कर दिया गया है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने सोमवार को इसके लिए अठहत्तर करोड़ रुपए जारी कर दिए। आपको बता दें कि मंगलवार को पारा शिक्षकों के बैंक खाते में राशि पहुंच चुकी है। प्रशिक्षित पारा शिक्षकों के साथ साथ प्रशिक्षण की परीक्षा में पास हुए तीन सौ बासठ पारा शिक्षकों को भी पास होने की तारीख में मानदेय का भुगतान किया गया। पारा शिक्षकों को मई का मानदेय अगले सप्ताह तक जारी कर दिया जाएगा।
शिक्षा मंत्री उग्रवाद प्रभावित झुमरा पहाड़ पहुँचे, कहा हर हाल में हाई स्कूल की स्थापना। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने झुमरा पहाड़ इलाके में हाई स्कूल नहीं, माध्यमिक शिक्षा से वंचित हो रहे बच्चे संबंधित खबर को पढ़ते ही सीधे गोमियो प्रखंड के उग्र प्रभावित झुमरा पहाड़ गाँव पहुँच गए। यहाँ उत्क्रमित मध्य विद्यालय में शिक्षकों व ग्रामीणों से पूछताछ व जानकारी प्राप्त की। शिक्षा मंत्री श्री महतो ने विभाग के निदेशक उमाशंकर सिंह से दूरभाष पर बात करते हुए झुमरा इलाके की स्थिति से अवगत कराते एवं हाई स्कूल की स्थापना पर बल देते हुए औपचारिकताओं को शीघ्र पूरा करने को निर्देशित किया। गुमला में वाहन चेकिंग, एसपी ने संभाला मोर्चा, 250 वाहन जब्त। गुमला एसपी हरदीप पी जनार्दन मंगलवार को खुद सड़क पर उतरे और वाहन की जांच करने लगे। एसपी की मौजूदगी में अढ़ाई सौ वाहनों को जब्त किया गया। कई वाहन मालिकों से जुर्माना वसूला गया। एसपी ने वाहनों चालकों को वाहन नियम की शिक्षा दी, साथ ही नियम के अनुसार बाइक चलाने की अपील लोगों से किया। गुमला में पहली बार किसी एसपी को इस प्रकार वाहन जांच करते देखा गया। एसपी के सड़क पर उतरने से बाइक चालक भी सहमे हुए नजर आए। दस हजार कंप्यूटर टाइपिंग की नौकरी खतरे में। झारखंड सचिवालय समेत तमाम सरकारी दफ्तरों में कंप्यूटर ऑपरेटर के पद समाप्त हो सकते हैं। विभिन्न विभागों में सचिवों ने आदेश जारी किया है कि महत्वपूर्ण कार्य निपटाने वाले सहायक प्रशाखा पदाधिकारी स्वयं कंप्यूटर टाइपिंग सीख लें। इसके अलावा अन्य तकनीकी दक्षता में भी वे पारंगत हो जाएं। इसके लिए उन्हें एक महीना का वक्त दिया गया है। एएसओ को यह भी जानकारी दी गई है कि एक माह के बाद उन्हें कंप्यूटर ऑपरेटर की सेवा नहीं मिलेगी। मंत्री मिले पॉजिटिव, मुख्यमंत्री पर खतरा। झारखंड में हेमंत सरकार के एक मंत्री संक्रमण पॉजिटिव मिले हैं, जबकि एक विधायक भी वायरस से संक्रमित पाए गए। मंगलवार को राज्य में बड़ी संख्या में पत्रकार और मीडिया कर्मी भी संक्रमण की चपेट में आए हैं। उधर मंगलवार को मंत्री और विधायक के संक्रमित मिलने के बाद मुख्यमंत्री Hemant Soren पर भी संक्रमण के खतरे में बताए जा रहे हैं। स्कूल खोलने से पहले शिक्षकों का होगा संक्रमण का टेस्ट। शिक्षा विभाग ने सभी सरकारी स्कूलों के शिक्षकों का टेस्ट कराने का निर्णय लिया है। अगले महीने से स्कूलों को खोलने की तैयारी चल रही है। ऐसे में बच्चों की कक्षा लेने वाले गुरुजी भी संक्रमण के वाहक न बन जाए, यह चिंता सता रही है। गुरुजी भी अलग अलग इलाकों से आते हैं। अगर एक भी शिक्षक प्रभावित हुए तो संक्रमण का फैलाव हो सकता है। ऐसे में जिला प्रशासन ने अपने खर्च पर शिक्षकों का संक्रमण टेस्ट कराने का निर्णय लिया है।
राज्यवासियों के सहयोग से संक्रमण से निपटने में तेजी, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि झारखंड के लोगों को अपने राज्य में ही बेहतर से बेहतर इलाज की सुविधा मिले, इसके लिए सरकार लगातार प्रयासरत है। इस दिशा में निजी अस्पतालों से भी सहयोग की अपेक्षा की जाती है। उन्होंने कहा कि राज्य के गरीब मरीजों को किफायती कीमत पर उपचार की व्यवस्था होनी चाहिए। श्री सोरेन ने मंगलवार हरमू रोड स्थित हेल्थ केयर रांची का उद्घाटन करते हुए कहा कि गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए यहां के लोग को दूसरे राज्यों का रुख नहीं करना पड़े, इसके लिए सरकार योजनाबद्ध तरीके से कार्य कर रही है। देवघर में चेक पोस्टों का किया गया निरीक्षण। देवघर के उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी नैसी सहाय और पुलिस अधीक्षक पीयूष पांडे, अनुमंडल पदाधिकारी विशाल सागर द्वारा आज संक्रमण के रोकथाम और बचाव के उद्देश्य से दर्दमरा बॉर्डर एवं दुमा प्रवेश द्वार के अलावे सीमावर्ती इलाके में बनाए गए विभिन्न चेक पोस्टों का औचक निरीक्षण कर सुरक्षा व्यवस्था व विधि व्यवस्था का जायजा लिया गया। रांची उपायुक्त ने योजनाओं की समीक्षा कर दिए कई दिशा निर्देश। रांची के उपायुक्त राय महिमापत रे ने मंगलवार को रांची समाहरणालय में विकास योजनाओं की समीक्षा की बैठक की। बैठक में उपायुक्त रांची द्वारा अलग अलग एजेंडा पर विस्तार पूर्वक समीक्षा की गई और संबंधित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। उपायुक्त ने पेंशन वेरिफिकेशन के काम को प्राथमिकता के आधार पर करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि पेंशन के लंबित मामले का जल्द से जल्द निपटारा करें। एयरपोर्ट निर्माण में तेजी लाए देवघर उपायुक्त। देवघर उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी नैसी सहाय की अध्यक्षता में चल रहे एयरपोर्ट निर्माण कार्य में आ रही समस्याओं व उनके समाधान को लेकर बैठक का आयोजन समाहरणालय सभागार में किया गया। बैठक के दौरान उपायुक्त द्वारा पूर्ण हो चुके व चल रहे एयरपोर्ट निर्माण कार्यों की समीक्षा कर संबंधित अधिकारियों व एयरपोर्ट अथॉरिटियों के सदस्यों को आवश्यक व उचित दिशा निर्देश दिया गया। कांग्रेस ने मुख्यमंत्री से जमीन लूट में जांच की मांग। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के एक विशिष्ट मंडल ने मंगलवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren से मुलाकात की और जमीन लूट तथा भ्रष्टाचार मामले की उच्च स्तरीय जांच की मांग की है। कांग्रेस कमेटी ने मुख्यमंत्री से मुलाकात कर बताया कि राजधानी रांची में बड़ा तालाब और हरमू नदी के सौंदर्यीकरण में करोड़ों खर्च किए गए, लेकिन स्थिति आज भी बदतर बनी हुई है। प्रवासी मजदूरों को मुफ्त अनाज मिला। सरकार के निर्देश पर आत्मनिर्भर भारत के तहत रांची जिला में संक्रमण को लेकर फंसे हुए प्रवासी मजदूरों को मुफ्त में अनाज दिया गया। मई एवं जून के लिए पाँच किलो चावल, दो किलोग्राम चना प्रति प्रवासी प्रति माह मुफ्त दिया गया। साथ ही दस किलोग्राम की दर से चावल उपलब्ध कराया जाना है। रांची जिला अंतर्गत प्रवासी मजदूरों का निबंधन किया गया, जिसमें से पूर्व राशन कार्डधारियों का निबंधन की छंटनी करते हुए प्रवासी मजदूरों का निबंधन सत्यापित किया गया है।
दुमका सेविका सहायिका की रिक्त पदों की सूची जल्द कराए उपलब्ध डीसी। दुमका जिला समाज कल्याण विभाग की ओर से संचालित योजनाओं की समीक्षात्मक बैठक हुई। बैठक में डीसी ने बच्चों के न्यूट्रिशन के क्षेत्र में राज्य में दुमका पहले स्थान होने पर शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि ऐसे ही कार्य करने की जरूरत है, किसी प्रकार की परेशानी सामने आती है उसका समाधान मिलकर करने को प्रेरित की। खूंटी जेल में बंद कैदियों से ई मुलाकात किए परिजन। जेल में बंद कैदियों से मुलाकात को कल तक गेट पर घंटों इंतजार करना होता था। लॉकडाउन के बाद यह व्यवस्था बनी कि कैदियों से परिजनों चाहे तो सीएससी प्रज्ञा केंद्र के माध्यम से अपने गांव से ही जेल में बंद कैदियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बात कर सकते हैं। संक्रमण से बचाव को लेकर जेल प्रशासन सजग है। राज्य सरकार के निर्देश के बाद खूंटी के बिरसा कारागृह में भी अब कैदियों से सीधे मुलाकात पर रोक लगा दी गई है। जेल में बंद कैदियों के परिजन अब ई मुलाकात के माध्यम से ही बात कर पा रहे हैं। झारखंड में पैंतीस सौ प्रधानाध्यापक होंगे नियुक्त। राज्य के हाई स्कूलों में पैंतीस सौ प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति होगी। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू की है। सभी जिलों से हाई स्कूलों के प्रधानाध्यापकों की संख्या और प्रभारी प्रधानाध्यापकों की संख्या स्कूलवार मांगी गई है। साथ ही पिछले तीन साल की मैट्रिक परीक्षा के परिणाम की भी रिपोर्ट मांगी गई है। इसके आधार पर प्रधानाध्यापक पद पर प्रोन्नति और सीधी नियुक्ति के लाभ मिल सकेंगे। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको पच्चीस वीडियो मिलेंगे। वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। Thank you.